आज की कहानी है इस बंदे की ये है एरण रॉल्स्टन ये एक दिन हाईकिंग के लिए जाता है और दो पाहडों के बीच में एक पतला सा जगा होता है उधर सी ये नीचे उतर रहा होता है वहीं पर एक बड़ा सा पत्तर होता है जिसके सहरे वो नीचे उतरनी की कोशिश करता है लेकिन वो पत्थर फिसल जाता है और वो पत्थर के साथ साथ नीचे गिर जाता है उसे ज़्यादा चोंट तो नहीं आती लेकिन उसका हाथ उस पत्थर पे बुरी तरह दप जाता है वो अपने हाथ को बहुत निकालने की कोशिश करता है लेकिन नहीं निकाल पाता क्योंकि उसका हाथ पुरी तरह उसमें फसा होता है वो दूसरे लोगों को बहुत चिलाता है कि कोई उसकी मदद के लिए आ गया है लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता इसलिए उसकी मदद कोई नहीं कर पाता और उसके पास फोन भी नहीं होता जिससे वो अपने घर वालों को इंफॉर्म कर सके धीरे धीरे समय निकल रहा होता है वो भूखा प्यासा होता है उसके पास बैग में एक छोटा सा चाकू होता है उसे चाकू से वो अपना हाथ काट कर वहां से बाहर निकलता है इसके उपर मैंने एक डिटेल वीडियो और बना रखी है अगर आप इस कहानी को और अच्छे से जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर